अज हम बात करेंगे internet के facility को use करने वाली technologies के बारे में तो सबसे पहले है हमारा dial up connection जो कि सबसे पहले आया और फिर इस ने हमारे standard telephone line के connection पर हमें internet की facility एवालेबल कराई ये जिसमें हमारा ISP हमारी help करता है जो कि हमें ISP एक unique number दे देता है इस विए उनिक नंबर को हम अपने computer में configure करते हैं और फिर हमें एक modem के जोर पड़ती है और फिर इन चीजों को configure करके अपने computer में हम internet की सुविधा को enable कर पाते हैं और फिर उसे हम use कर पाते हैं और फिर देखा चाहते हैं यह काफी सस्ता connection भी है सस्ता होने के साथ साथ यह काफी slow connection भी है और फिर इसमें कुछ कमिया भी देखी गई कि जब हम कहीं बात करते हैं तो जब हम बात करते थे internet चाहते थे internet भी साद में यूज कर लें तो यह चीज पॉसिबल नहीं हो बाते थी हम चाहते हैं कि हम बात भी करें और साथ में internet भी यूज करें तो यह चीज पॉसिबल नहीं हो बाते थी चीज इसके वाए से काफी है पिछट गया और फिर और फिर काफी है लोग इस पर से हडने लगे लोग दूसरी तो टेक्नलोजी इसको यूज करने लगे और फिर देखे जाए तो जिन लोग वो इस चीज की परशानी नहीं है कि उन्हें एक की टेम पर कॉल भी करने एक की टेम पर इंटरनेट भी चलाना है वो इस लोग इस चीज को प्रेफर करते हैं और फिर शीज को यूज करते हैं और फिर अगर आपको भी लगता है कि आपको इस चीज से परशानी नहीं है तो आप भी इसको यूज करें और फिर इंटरनेट की फैसलिटी सस्ते में यूज कर सकते हैं फिर